तो hey everyone and welcome to PhysichemAcademy. Okay, तो आज हम बात करते हैं हमारे नए टॉपिक के बारे में जो कि बहुत प्यारा टॉपिक है, velocity addition and relativistic mass. यानी कि जो आपकी रिलेटिविटी है, तो रिलेटिविटी का आखिरी जो टॉपिक है, IITJAM के प्रोस्पेक्टस से बता रहा हूँ, IITJAM के कॉन्सेप्ट से बता रहा हूँ। तो IITJAM का अगर कोई बच्चा तैयारी कर रहा है तो जो आपका लास्ट टॉपिक है IITJAM में, ठीक है, और CUET के पीजी एग्जाम में, वो रिलेटिविटी का लास्ट टॉपिक ये है। पहला लेक्चर ले लिया मैंने, दूसरा ले लिया, तीन लेक्चर में आपकी रिलेटिविटी खत्म हो जाती है। एडवांस रिलेटिविटी नेट और gate के लिए काम आती है, उसको मैं बाद में पढ़ा दूंगा। तो आज हम पढ़ेंगे रिलेटिविस्टिक एडिशन ऑफ वेलोसिटी करके एक टॉपिक है आपके उसमें। तो we know, हम दो फ्रेम है ना, लेट्स से हमारे पास एस और एस डैश दो फ्रेम है, और एस डैश जो फ्रेम है हमारा, ठीक है, वो मूव कर रहा है with respect to, uh, S frame in X axis with V velocity. तो अगर कोई पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी u है इसके रिस्पेक्ट में, u dash है एस डैश के रिस्पेक्ट में, तो इनके बीच में जो रिलेशन होता है यही वेलोसिटी एडिशन है। तो हमने लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन की हेल्प से ये पढ़ लिया है। तो हमने पढ़ा था लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन में कि अगर मुझे यू एक्स डैश निकालना हो तो बेसिकली यू एक्स डैश क्या होता है, U x minus V upon one minus U x into V upon C square, यही हमारे पास यू एक्स आता है। अगर मैं इसको इनवर्स लॉरेंज ट्रांसफॉर्मेशन की हेल्प से लिखूं तो U x equal to U x dash plus V upon, यहाँ पे माइनस अंडर रूट वन, ठीक है, रूट नहीं आता सॉरी, यहाँ पे प्लस है ना, one plus U x dash into V upon C square, इसको कहते हैं inverse Lorentz transformation. I hope ये हम निकाल चुके हैं, इसमें कोई डाउट नहीं होगा आपको। ओके, ये चीज हम ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुके हैं, ठीक है, do not bother about this कि हमने ये नहीं निकाला सर, ये क्या है। So we know that, uh, inverse Lorentz transformation, यानी कि केवल एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में आई, u equal to u dash plus v upon one plus v into u dash upon c square. तो अलग-अलग कंसेप्ट निकलेंगे। जब मान लीजिए आपका जो फ्रेम है एस डैश, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो एस डैश फ्रेम की जो स्पीड है v nearly equal to c है, तो हमें जो u है, अगर एस फ्रेम से पार्टिकल को देखें, एस डैश फ्रेम से पार्टिकल को देखें, तो दोनों केस में इसकी स्पीड क्या आनी चाहिए, सी के बराबर आनी चाहिए। Okay, are you getting my point? अगर v इक्वल टू सी है यहाँ पे, तो यहाँ से हमें क्या कंसेप्ट पता चल रहा है कि u जो है, इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी, अगर ये फ्रेम लाइट की स्पीड से मूव कर रहा है, तो इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है, अगर मैं एस फ्रेम से देखूं तो वो किसके बराबर आ जाएगी, सी के बराबर आ जाएगी। That is one object move with the speed of light with respect to other, then their relative velocity is always c, है ना, whenever may be the velocity of the other, मतलब इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि एक की वेलोसिटी, मतलब अगर उनकी रिलेटिव वेलोसिटी c है तो ओके, दो फ्रेम के बारे में बात हो रही है, तो एक अगर लाइट की स्पीड से जा रहा है तो उनकी रिलेटिव वेलोसिटी भी c होगी, ऐसा नहीं कि c से ज्यादा हो जाए, it remain to be c।
I hope it is clear. When u dash equal to c और v equal to c, तो u कितना आ जाएगा फिर से c, क्योंकि हमारी स्पीड ऑफ लाइट ही अल्टीमेट स्पीड है, तो ये उसी कंसेप्ट को बता रहा है। Therefore the relativistic addition of velocity is consist with Einstein second postulate of special theory of relativity. This also showed Lorentz transformation equation are according with the constancy of velocity of light. तो यानी कि इन तीनों एग्जाम्पल, चारों एग्जाम्पल से हमें ये समझ में आ रहा है कि जो स्पीड ऑफ लाइट है वो क्या रहती है, सेम रहती है, कोई भी फर्क नहीं होगा। अब हम बात करते हैं variation of mass. As you know, जब रिलेटिविटी के बारे में बात करते हैं तो रिलेटिविटी में मास जो है एक वेरिएंट क्वांटिटी, यानी कि जिसको हम कहते हैं मास, relativistic mass हम इसको कहते हैं, relativistic mass. अच्छा सर, ये relativistic mass क्या है? मैं डायरेक्टली relativistic mass में जा रहा हूँ, उससे पहले हम इसको प्रूफ नहीं कर रहे हैं। तो मान लीजिए एक पार्टिकल है, ठीक है, जो कि with speed something v move कर रहा है और बहुत हाई स्पीड से मूव कर रहा है, रिलेटिविस्टिक स्पीड से मूव कर रहा है, रिलेटिविस्टिक स्पीड से जो पार्टिकल है वो हमारा मूव कर रहा है। तो जो पार्टिकल का मास है ना, जो मास है ना इसका एम, तो मास जो होगा किस तरीके से वेरी करेगा, जो इसका रेस्ट मास है upon under root one minus v square upon c, तो उसका मास इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली वेरी करेगा। एम नॉट क्या है यहाँ पे, M naught is the rest mass, M naught क्या है, रेस्ट मास है। तो जब पार्टिकल मूव करता है तो उसका जो मास होता है वो वेरी करता है। जैसे आप देख सकते हैं कि as v increase mass of the particle also increase. जब वी सी के बराबर हो जाएगा तो mass of the particle become infinity, okay. और जब वी बहुत कम होगा तो इसका मतलब मास जो है पार्टिकल का वो रेस्ट मास के बराबर होगा। यानी कि अगर ये, अ, एक पार्टिकल है जो कि बहुत स्लो चल रहा है तो इसका मास जो है वही है जो रेस्ट मास है, कोई डिफरेंट नहीं है उसमें, ठीक है। सो इसको कहते हैं मास वेरिएंस या relativistic mass. I hope you understood that point also, है ना। और वेलोसिटी एडिशन भी आपको समझ में आ रहा होगा, यही है, है ना, velocity addition, there is nothing कि कुछ ऐसा खास सा है सर। फिर बात आती है Mass Energy equivalent. तो अब आपको न्यूटन का लॉ पता है, तो न्यूटन के लॉ से यहाँ से देख, रिलेटिविटी में जब बात करता हूँ तो मास और वेलोसिटी दोनों चेंज होती है। तो किसी पार्टिकल पे लगने वाला force F equal to D P by D T, हम इसको क्या लिख सकते हैं, D D M D M into V upon D T, okay. जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फर्स्ट इंटू सेकंड का, सेकंड इंटू फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। अगर the increase in kinetic energy of particle when it displaces through a distance, something distance move करेगा dx, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाता है, वर्क डन, और work done equal to change in kinetic energy, work energy theorem कहते हैं। तो change in kinetic energy equal to क्या आ जाएगा यहाँ पे, ds से मल्टीप्लाई करेंगे तो m d v by d t plus v d m by d t into d S multiply कर दिया। अब ds को आगे ले जाएंगे इन दोनों के साथ, तो we got a equation d k equal to m v d v plus v square d m.
Okay, and mass you already know vary किस रिलेशन के अकॉर्डिंग करता है। सो नाउ मास को अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो D M equal to M naught, और इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा minus one by two, one minus V square upon C square की पावर माइनस थ्री बाई टू और two V upon C square D V, यही हो जाएगा। ठीक है, तो डी एम को थोड़ा सा अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा M V D V upon C square one minus V square upon C square, ये हो गया, या M V D V upon C square minus V square. तो डी एम, ध्यान समझना, डी एम इधर है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो D M C square V square equal to M V D V, C square D M minus V square D M equal to M V D V, and we got this equation like this. तो ये इक्वेशन क्या थी, ये डी के के बराबर थी, तो D K equal to C square D M आया ना हमारे पास, D K equal to C square D M, integrate कर दो दोनों साइड, तो ई काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी M C D M, okay, और मास एम नॉट से एम तक वेरी कर रहा है, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, सी स्क्वायर बाहर आ गया, M minus M naught, okay, तो ई क्या बन गया हमारा M C square minus M naught C square. तो ये काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या आया, तो जो पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी है सर वो आ गई M C square minus M naught C square, okay. तो इसी को हम क्या कहते हैं, इसको अगर आगे ले जाऊं तो kinetic energy plus M naught C square is equal to M C square, और ये पार्टिकल की क्या है, टोटल एनर्जी, तो टोटल एनर्जी बराबर क्या हो जाएगा, kinetic energy plus potential energy. तो इसीलिए यहाँ पे जो रिलेटिविटी में पोटेंशियल एनर्जी होती है वो एम नॉट सी स्क्वायर, या इसको रेस्ट Mass Energy कहते हैं। आगे डेरिवेशन समझ में कैसे प्रूव करते हैं, तो ये है हमारा रिलेटिविस्टिक एनर्जी के लिए formula, please remember it, it will help you. फिर है इसके example of mass energy equivalence, मतलब मास और एनर्जी एक दूसरे से किस तरीके से इंटरकन्वर्जन करते हैं उसको कहते हैं Mass Energy इक्विवेलेंट। तो क्या इक्विवेलेंस है इसमें, सबसे पहले एग्जांपल है पेयर प्रोडक्शन। तो when a gamma ray of photon of suitable energy is absorbed by nucleus, the photon disperse giving rise to the production of electron and positron. तो जब फोटोन इलेक्ट्रॉन और पोजिट्रॉन में टूटता है तो यहाँ पे भी Mass Energy equivalence का कंसेप्ट यूज हो रहा है। फिर एनिहिलेशन, न्यूक्लियस का फिजन, ये सब क्या है, Mass Energy equivalence है। अब आपको पता है कि जो फोटोन है ना, फोटोन का रेस्ट मास क्या होता है, जीरो होता है, तो पर इसकी एनर्जी जीरो नहीं होती है, है ना, इट हैव एनर्जी, मास भले ही इसका जीरो हो। तो कैसे होता है, देखो कंसेप्ट ऑफ फोटोन देखें तो हमें एक, अ, जो रिलेशन है वो पता है कि E square minus P square C square equal to M square C की power four. We know this relation very well, okay. Relativity में हमें एक रिलेशन मिलता है E square equal to M square C की power four plus P square C square. We got this relation sir, है ना, पीछे से ही आया है, टोटल एनर्जी वाले से आया है। So again you need to remember it. अगर यहाँ पे मास पार्टिकल का रेस्ट मास जीरो कर दें ये वाला टर्म, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, सी पी। तो जो पार्टिकल का मोमेंटम हो जाएगा वो ई अपॉन सी होगा।
Thus we can say massless particle have energy and momentum as well. Okay, तो अगर कोई पार्टिकल लाइट की स्पीड से मूव कर रहा है तो ऐसा नहीं है कि उसका एनर्जी जीरो हो जाएगी या उसका मोमेंटम जीरो हो जाएगा, दोनों में से कोई भी क्वांटिटी जीरो नहीं होने वाली है, केवल उसका मास रेस्ट मास जीरो है। ठीक है, तो ये रेस्ट मास का कंसेप्ट यहाँ से निकल के आता है। अच्छा, ये वाला टर्म कहाँ से है ना, ये वाला न्यूक्लियस के फिजन वाले टर्म से हमने ड्राइव किया हुआ है, तो डू नॉट बॉदर कि कहाँ से क्या आया है। तो I hope everything is, uh, quite clear to all of you, ये आप बहुत भली भांति चीज़ें समझ गए होंगे। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होगा ना, नेक्स्ट लेक्चर में केवल और केवल हम क्वेश्चनिंग करेंगे, क्वेश्चन और आंसर करेंगे, यानी कि कल का जो लेक्चर होगा वहाँ पे क्वेश्चन और आंसर डिस्कस किए जाएंगे। Thank you everyone, God bless you, take care, bye bye.